तो स्वागत है आप सभी का ग्याफन इकेडमी के इसनाय और लड़ेस्ट वीडियो में आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दो का चैप्टर नंबर टू पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है भावी जान बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग ये चैप्टर ह और बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग है आप लोगो सुनकर मजा आ जाएगा पढ़कर मजा आ जाएगा ठीक है तो अभी तो इस चैप्टर को हम लोग नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इस चैप्टर के जो राइटर हैं लिखने वाले लेखक जिनको उर्दू में कहा जाता है मुसनिफ लेखा कोर्दू में क्या कहते हैं मुसनिफ याद रखिएगा ठीक है तो इस चैप्टर को थोड़े दिर के लिए साइड में रखते हैं सबसे पहले इस चैप्टर के जो लिखने वाले हैं मुसनिफ उनके बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में में दिया गयैं वो सबटेल्स को समझ लेते हैं क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मुसनिफ यानी कीलेखक से और 들іл चैप्टर दोनों से कोश्टन पूछा जाता है और जाया तर लेखक यानिकी मुसनिफ से पूछा जाता है कोशन तो सबसे पहले हम लोग लेखक के बारे में जितना भी डिटल्स दिया है इनके बारे में समझ लेते हैं उसके बाद से हम लोग इस चैप्टर को जो साईड में रखे रहेंगे लाएंगे सामने और इस chapter को start करेंगे और जल्दी जल्दी पढ़कर इसको भी complete कर देंगे ठीक है तो सबसे पहले समझी लेखक के बारे में भावी जान नाम के इस chapter के जो writer है मुसनिफ वो है सुहेल अजीमबादी हमेशा किसी भी परस्थिती में जब आप लोग chapter पढ़ें तो chapter के साथ साथ उ हुजीवुる-R joka ielmore और इनका तक्कर मुसनिफ है सोहेल अब आप लोग कहेंगे कि तक ऐसी यह कहते हैं तो समझे और तखलुस किसे कहते हैं देखियो शायर होते हैं ना रोशाणी लिखते हैं तो CC लिखने के दवरान लासटT लाइन में वह अपना एक खास नाम यई करते मैं उसी खास नाम को कहते हैं मोब तखल्स जैसे की मिर्जा कालीक है middle वाकई में शिरोषायरी की की बात हो और मिर्जा गालिब का नाम ना लिया जाए ऐसा तो होई नहीं सकता है तब तो शेरोशायरी यह दूरी है तो देखिए मिर्जा गालिब बहुत ही बड़े मशहूर साहर है तो उनका तखलुस है गालिब यानि कि जब मिर्जा गालिब शेरोशायरी लिखते थे तो लास्ट ल को गालिब तक हभुस दिखाई देगे जिससे पता चलेगा कि यह जो स्यर है किसके ट्वारा लिखा गेए तो मिरधा गालिब के दोरा लिखा गेए बिलकुल वसी तरह सोहैल ाजीम अबादी का तखलुस क्या है सोहेल यानि कि अपने शेर और शायरी के लास्ट लाइन में सोहेल नाम का तखलुस यूज करते थे जिससे पता चलता था कि यह जो शेर है सोहेल अजीमबादी के दोरा लिखा गया है अब सुनिए इससे तो आप लोगो पता चल गया कि सोहेल अजीमबादी शेरोशायरी भी किया करते थे, यानि कि सुहेल अजीमबादी एक शायर भी थे, मतलब इपतदा शायरी से किये, सुहेल अजीमबादी लिखने की शुरुवात शेरोशायरी से किये, सबसे पहले ये शेरोशायरी लिखा करते थे, लेकिन आगे चल कर ये अफसाना नेगारी के तरफ मायल हो गए मतलब की स्टार्टिंग लिखने की तो यह शेरोशायरी से ही किये थे लेकिन इनको उतना जदा शोहरत नहीं मिली शायरी लिखने के ओजसे तो आगे जाकर यह अफसाना लिखना स्टार्ट कर दिये जब आगे चलकर अफसाना लिखे न तो इनको बहुत दा शोहरत मिली लोग बहुत पसंद किये इनके लिखे हुए अफसाने को और बहुत ही जदा बेसुमार अफसाने लिखे और फिर पीछे मुड कर नहीं देखे कि हमको शेरोशायरी लिखना है कि नहीं देख शेरोशायरी लिखना छोड़ी दिये अब अफसाना लिखते चले गए और बहुत बेसुमार मशूर एकदम फेमस फेमस अफसाना लिखे कहानी लिखे ठीक है अब आगे बढ़िए पैदाइश इनकी हुई थी उन्हें से 11 को पटना में याद रखना है कोशन पूछ देता है तो है लजीम अबादी की पैदाइश कब हुई अपसन में दिया रहे गए उन्हें से 11 या फिर कहां हुई तो आपसन में दिया रहेगा पटना टिक कर देना है आगे बढ़ते हैं इनका तालुक जो है ना जमिंदार खांदान से था इनके मतलब इनका जो परिवार इनके नानिहाल में इनके नानिहाल समझते हैं ना कभी कभी नानिहाल को नानिहाल भी बोला जाता है नानी का घर या फिर मामा का घर ठीक है तो इनकी परवरिश और आप बोल सकते हैं शुरुआती पढ़ाई लिखाई का काम जो है ना इनके नानिहाल में एक मौलिम की सरपरस्ती में हुई थी यह याद रखना है अब आगे बढ़िए इनका आबाई वतन यहाँ पर आबानी लिखा गया है आबाई वतन चलिए आबा आपना में यह शाहपूर बदॉल तो यह याद रखना है इनका यह कहां के मुल्निवासी है तो शाहपूर बदॉल यह भी कोशन पूछ सकता है आगे बढ़िए मुलाजमत की बात कर ले कि सुहल अबादी कहा नौकरी किये थे तो यह और इंडिया रेडियो में मुलाजमत यानि कि नौकरी कर रहे थे लेकिन हुआ यू कि जब यह नौकरी कर रहे थे ना aquell कोई प्रोब्लमा क्रियेट हो गया जिसके जिखें अपनी नौकरी के सिल्सिले में दिल्ली गए और दिल्ली जाने के में यह मुलाजमत कर रहे थे नौकरी कर रहे थे लेकिन कोई कारण रहा होगा को वजह रहा своja से औसले में दिल्दी गये और श्रीण नन अगर के भूक में ठीड घ्याय गिलाय है का मतलब समझिये क्या होता है अफसाना यानि की कहाणी और मजमुए मतलब किताब कहानी का किताब थीक है अथ्य तो इनके não के किता नाम आप लोगे में दिया गया है पहला है चार चहरे दूसरा है अलाओ और तीसरा है आदमी के रूप यह जो पहला है चार चहरे यह परकाशित हुआ था आजाधि के बाद यहां से objective में पूस्छ देता है कि सुहाल अबादी का जो अफ्तानुटी मजमग है चारचे रहे ये कब शाय हुआ कब परकाशित हुआ था तो याद रखिएगा आजादी के बाद हिंदुस्तान को जो बाजादी मिली थी ना तो आजादी के बाद ये परकाशित हुआ था तो ये तीन किताब का नाम याद रखना है जो कि सुहल अजीम अबादी के कहानी का कि पोधे कर लेकिन यह यह लिखा गया है कि फॉहल अवादी टाइटल यही दिये हूं पोधे तो बे जड़के पॉधे यह इनका नावल में कुक्त नाम है और पोधि बहुत ही ज्यादा कहानी लिखेस और बहुत दा मकबूल वह मशूर हुए और इनके अफसानों की तादाद देखिए कितने सारे ये अफसाने लिखे हैं तकरीबन 125 ये अफसाना यानिकी कहानी लिखे हैं बताइए 125 ठीक है और लास्ट में करूंगी तो फिर हो सकता है कि मैं आप लोग को स्क्रिंशॉट लेने का समय देना भूल जाओं ठीक है तो सबसे पहले आप लोग यहां तक स्क्रिंशॉट फडवर्ट ले लीजिए अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं देखें चैप्टर को जो साइड में हम लोग रखे थे अब उसको सामने लेकर आते हैं और स्टार्ट करते हैं और फडवर्ट इसको कंप्लीट भी कर लेते हैं यह जो कहानी है अफसाना भावी जान टाइटल देखकर आप लोग को कहानी बताई गई है तो उस भावी जान का नाम क्या है तो उनका नाम रहता है रुकया भावी इस कहानी का मरकजी किरदार में कैरेक्टर कौन है जिस पर यह कहानी लिखी गई है वह भावी जान और भावी जान का नाम क्या रहता है रुकया भावी क्योंकि इस चाप्टर म जिस भावी जान की कहानी बताई गई है उनका नाम क्या है याद रखना है रुकया भावी और जिसकी ये भावी रहती है पता है उनका नाम क्या है उनका नाम है अख्तर यानि की अख्तर की भावी रहती है रुकया भावी इसका मतलब अख्तर के बड़े भाई से रुकया भा आखतर के बडे- reminds का नाम रहता है नन्य भाई और स्क्रावी की शादी म legitimacy से कुई रहती है तभी तो अभटर अपने बड़े भाई की वाइफ को भाभी बुला रहा है घ्क है तो थोड़ा रिष्टान आता आप लोग को समझ में आना चाहिए जैसे कि देखिए अक्तर है अक्तर के बड़े भाई का नाम है नन्य भाई ठीक है इनकी शादी हुई रुकईया से तो अक्तर जो है नन्य भाई के छोटे भाई है यानि कि अक्तर अपने भाई की वाइफ को क्या बोलेंगे भाई न बोलेंगे यानि कि अक्तर और रुकईया भाई के बीच क्या रिष्टा है देवर और भाई का रिष्टा है ठीक है तो थोड़ा हमको भी समझ में आता है रिष्टान आता ठीक है तो और समझना भी चाहिए रुकईया भाई जो है यह किसकी भाई है अक् है तो है लग रहा है कि भावी जान की कहानी खुद उनके देवर अक्तर ही बता रहे अपने मुँझे को लिखा गया है यह जो अफसाना है इसका मरकजी कृदार कौने मेन character रुकया भावी पर ये कहानी लिखी गई है तो रुकया भावी को मिसाल बनाकर रुकया भावी को जर्या बनाकर लोगों को यही बताने की कोशिश की गई है कि life में कितनी भी बड़ी परिशानी क्यों आ जाए कितनी भी बड़ी समस्य क्यों आजाए हमें उन समस्याओं और परिशानियों को देखकर भागना नहीं चाहिए डर कर भागना नहीं चाहिए बलकि हमें उन समस्याओं से लड़ना चाहिए उन परिशानियों से लड़ना चाहिए उनकोद करना चाहिए क्योंकि अप सुरक्षित है कि आप उन परिशानियों से लड़े लड़े रड़ाँ गया लई की आपकी जिंदधी में आई हुई है परिशानिया जिन्दगी में हमेशा के लिए जिन्दगी पर रहने के लिए थोन आती है परिशानिया कुछ समय के लिए आती है तो जब भी आप लोग के जिन्दगी में परिशानिया आये ना तो परिशानियों को इतना ज्यादा परिशान कर दो कि परिशानिया कर भाग चली जाए और यही बात इस कहानी के जरीए लोग को बताने की कोशिश की गई है रोकया भाबी जिनके जिनके जिन्दगी में धेर सारी परेशानिया होती है परेशानिया ही परेशानिया इनके जिन्दगी में धेर सारा समस्या रहता है लेकिन फिर भी इतना ज्याद के लिए आती हैं कि आप से hope न फूरत पार हमेशा के लिए आती है जिन्दगी के लिए झाती है इसलिए रुकिये भाबी जो है ना जब विए झानगी में पर रिशानिया समस्य आती तो चुन चुन कर उनसे मुकाबला करती है यह रुकया भावी के जिंदगी में लिजे कोई नया समस्या आ गई अच्छा यह समस्या आ गई अब चलो इसको किसी भी हाल में हरा देना है इस तरह इस तरह रहता है और इनके जिंदगी में हजारों लाखों परिशानिया होने के जल्ती और पीघल्ती रहती हैं लेकिन दूसरों को रॉसनी देती हैं इस तरह मिशाल दिया गया यह रुकय भाबी को एक जल्ती वेश शमा की तरह मिशाल दिया गया है और देखिए जो अच्छा अक्टर होता है ना उसी के पास कठिन Она एक्टिंग आता है करने के लिए कर लेते हैं लेकिन जो नए चारा होता है उसी के पास मुश्किल एक्टिंग में उता है जो इंसान के अपने जिंदागी ने से लड़ लेता है अच्छा प्लेयर होता है जिंदगी के परिशानियों से लड़ता है खेलता है हराता है उसी के पास सबसे ज़्यदा परिशानिया आती है तो अगर आप लोग के जिंदगी में परिशानिया रहे हैं तो समझे कि आप अपने लाइफ के सबसे बड़े एक्ट मत होसला भी दे ताकि मैं उन परिशानियों से लड़ सको उन समस्याओं को फेस कर सको ठीक है तो इस तरह चलिए अब स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को रुकईया भावी की कहानी बताती हूं देखे रुकईया भावी जो है ना इनकी शादी हुई रहती है नन्य भाई से नन्य भाई एक पॉलिटीशियन रहते हैं यानि की नेता रहते हैं और होता यह है कि जब रुकईया भावी की शादी नन्य भाई से लगी रहती है तो अखतर यानि की नन्य भाई के जो छोटे भाई रहते हैं अखतर और नन्य भाई के जितने भी परिवार वाले हैं ना उ अपने नेतागीरी में लगे रहेंगे और इधर रुकया भावी घर पर राज करेंगी ऐसा सभी लोग को लग रहा था लेकिन ठीक हुआ इसका उल्टा जैसे ही रुकया भावी की शादी नन्य भाई से हुई तो नन्य भाई को राजनीती यानि की पॉलिटिक्स में रहने के से कोई कारण होगा जिसके वजह से इन पर मुकừa चलने लगा अपनलगा जानार मुकरिंसत्म कोई इंसान रहता है यह दूजाम जेल से बाहर निकलते हैं तो फिर उन पर अगला मुकादमा चलने लगता और यह हमेशा जेल में ही रहते थे और इस तरह रुकया भाभी के सर पर घर की सारी जिम्मेदारी आ जाती अब देखिए अख्तर जो है न यह शायर रहते हैं यह अपने घर पर नहीं रहते हैं लेकिन सबी लोग को यही लग रहा था न कि रुकया भाभी की शादी हो जाने के बाद रुकया भाभी अपने ससुराल में आकर घर पर राज करेंगी देखिए उसका ठीक उल्टा हुआ नने भाई तो हमेशा जेल में ही रहते थे यानि कि घर के जितनी भी जिम्मेदारिया है रु और उसके साथ बच्चों को तयार करा कर खाना वगरा खिला कर और फिर भेज देती स्कूल तब उसके बाद से मिलने वालों का सिलसला सुरू होता सबी लोग को लग रहा था कि नन्य भाई की वाईफ है क्या रुकया भाभी नन्य भाई एक पॉलिटिक्स में रहते हैं नेत उनके पास मतलब रुकया भाभी का जो संबद्ध है बड़े लोगों से बिल्कुल भी नहीं था वो सिर्फ सिफारिस ले कर जाती थी ऐसे बहुत सारे लोग सोच रहे थे कि रुकया भाभी का तालुक बड़े बड़े लोगों से होगा क्योंकि उनके हस्बेंड जो है नेत लोग तक लेकर जाती थी और उनका काम करवाती थी और इस तरह दिन पर मिलने वालों का सिलसला जारी रहता और देखिये रुकईय भाजी जो है न एक स्कूल में जाती थी स्कूल में लेक्टरर थी जहां पर इनको 7-7 रुपए मिलता था चार रुपए महीने और उसके नहीं हुई थी ना तो एक वक्त इनका ऐसा था कि जब इनके घर में चार-चार नौकर हुआ करते थे सोचिए चार-चार नौकर लेकिन अब एक ऐसा वक्त आ गया था जब कि इनके घर में सिर्फ एक ही नौकर था जो कि सिर्फ बाजार से सबजिया खरीद कर ला दिया करता थ इस तरह हो गया था रुकईय भाभी की जिंदगी ठीक है सारे चार से रुपय में पुरा घर का खर्चा चलाना और दूसरों की भी मदद करना ये सारा काम इनको लगा रहा है मतलब सारा काम ये खुद करती थी और सारा जिम्मेदारी लेकर चलती थी दूसरे का भी मदद करती थी और देखिए एक शम्मी नाम की लड़की थी जो की बहुत ज़्यदा गरीब थी और गुरुबत के बावजूद भी ये पढ़ना चाहती थी इसको पढ़ने का बहुत ज़्यदा शौक था लेकिन इसके माबाप पढ़ाने के काबिल नहीं थे उन हर रोज उनके मुलाजम की कोई बच्ची थी और बहुत ज़्यदा वह घरीब भी थी तो हर रोज जो अदूद खरीदती थी और हस्पिटल में ले जाकर रुकायभवी पहुचाती थी तो देखिए इनके जिन्दगी में खुद इतनी ज्यादा परिशानिया होने के जिसने भी लोग आते थे इनके पास मिलने के लिए नौकरी दिल्वाने के लिए मतलब नौकरी लेने के लिए तो उनकी बात को सुनती थी और उनका जो सिफारी से बड़े लोग तक ले जाकर पहुचाती थी किस तरह दूसरों की मदद किया करती थी होस्पिटल में तो यहां से कोशन देता है कि रुकईया भाबी को जब फुर्सक्त मिलते थी टो ये याद रखेगा इन शागिर्दों को फुर्सक्त मिलता है ठीक है तो यह सारा बात था और यह सारा जो कहानी है ना कौन बता रहे हैं अख्तर अपनी भावी के बारे में बता रहे हैं कि रुकईया भावी एक जलती और पिगलती रहती है लेकिन दूसरों को रोशनी फराहम करती है दूसरों को रोशनी देती रहती है ठीक है और इस तरह जो है ना अख्तर तीन-चार दिन के लिए आये रुकरया-ख्यवव法 a ग्लत्यक्तिय एक्टिविटीं को देखे थे इस तरह रुकरया भावती सुवा से उठकर और मशीन की तरह नहीं रहती और जब तक रात नहीं होता थब तक मशीन की तरह काम करते रहती थी और ये एक वक्त ऐसा आगया है कि साधी चार सा रुपए इनको मंतली मिलता है और उसी में घर का सारा जो है ना मेंजमेंट करना है और दूसरों की भी मदद करना है किस तरह यह रुकईया भावी सारा मेंजमेंट करती थी यह जो है ना देखकर अखतर चौक जाते थे बोल रहे हैं अग्तार कि जब भी रुकईया भावी का नाम में सुनता हुना मेरा रा सर जुना जुक जाता है उनके सामने थीक है तो अखतर 3-4 दिन के लिए आये थे और रुकईया भावी के सारी एक्टिवीटी को देक रहे थे रुकईया भावी जो है नא एक दिन दहीं हुआ चो रुकया भावी शम्मी का हाथ पकड़ कर कमरे के अंदर लेकर गई और दरवाजा बंद कर दी और अच्छे से बिठा कर पुछी रुकया भावी शम्मी से कि आखिर बता हुआ क्या है फिर भी शम्मी नहीं बता रही थी उसके आंक से आंक में जो आसू था अब वो गिरने ठीक है तो तब लास्ट में शम्मी ना बताई कि देखिए रुकया भावी बात दरसल यह है कि मेरा भाई जो है ना उसका में का फॉर्म भरना है और लास्ट डेट है लेकिन पैसे का कोई इंतिजाम नहीं है यह बात सुनकर रुकया भावी शम्मी के गाल पर एक चपात लगए और बोली की इतनी सी बात तुम मुझसे नहीं बता रही थी रोती ही जा रही थी रोते ही जा रही थी बता और जाकर रुकया भावी अपना अलमीरा खोली और उसमें से दो छोटी-छोटी सोने की चूडिया निकाली और शम्मी को लजा कर देदी देखिए दो दिन पहले ही वो सोने की चूडिया जो है न रुकाया भावी अपनी बेटी रहाना के लिए कड्या थी तो सोने की चूडिया उसको तुरण्थ निकाली और श्रमी की हाथ मिले जाकर थमा दिये और बोली कि यह लो इसको जाकर फरोक्त कर लेना यान कि भी पैसा मिलेग तुम अपनी भाई कि इमे का फॉर्म भरवा ले ना सचिए कितनी दिलदार थी अपनी बेती रहाना की दोषू ने की चुरिया शम्मी को दे ली क्योंकि उसके भाई का मे का फॉर्म भरना था इस तरह थी ग्belsा मढंव ठीख है फिर उनसे बात करने का वक्त ही नहीं मिलता तो एक दिन रुकाईय भावी खुद ही मुझे पूछ दी कि अरे अखतर तुम्हारे शादी का क्या हुआ सुमी थी कि तुम्हारा शादी तुम्हारे मम्य पपा लगा रहे हैं लगा रहे तो ठीक है नहीं तो चुप-चप बैठे रहो शादी मत करो तो रुकया भावी बोली अच्छा तो तुम जमीला से साधी करना चाहते थे ना अख्तर की गल्फरेंड रहती है जमीला जिससे ये साधी करना चाहता था तो रुकया भावी पूछती है कि जमीला से तुम साधी करना चाहते हो ना तो अख्तर बोला कि हाँ शाधी तो करना च शादी करोगे तो यह बात सुन कर अख्तर बोला कि मैं तो मा के मन पसंद लड़की से शादी नहीं करूंगा मैं तो करूंगा तो जमीला से ही करूंगा ठीक है मैं सोच रहाँ कि जाकर और चुपके से जमीला से शादी कर लूँ और फिर जमीला को आपके पास लाकर रख दूँगा और फिर मैं अपना नौकरी के लिए निकल जाओंगा पैसे वगरा कमाओंगा ठीक है रुकया भावी बोली कोई बात नहीं है तुम शादी कर लेना जमीला से जाओ शादी कर लो और फिर निकाह कर लेने के बाद मेरे घर मिला कर रख देना मैं उसका खर्चा उठाऊंगी कोई बात नहीं है और तुम आराम से जाकर जो भी तुमको नौकरी करना है वो करना ये बात सुनकर अक्तर का जो है ना अक्तर और भी ज़्यादा चौक गया अखतर जो है ना अखतर के लिए रुकाय भावी का जो इस जप था सम्मान था और भी ज़्यादा बढ़ गया क्योंकि यह सोच रहा था कि रुकाय भावी के पास इतना मतलब इतना ज़्यादा काम है इतनी ज्यादा जिम्मिदारियां है उसके बावजुद भी एक और जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार है, मतलब जमीला को बोल रही है कि शादी करकर लाकर यहीं पर रख दो, मैं उसका खर्चा चलाओंगी, ठीक है न, तो बोला कि ठीक है, अब मैं कल शाम की ट्रेंड से निकल जाओंगा, और फिर देखा ज घ़र टाइब करता है, वहां पर सर रखकर और उदास बैठी रहती है, और उनके हाथ में कागज रहता है, ठीक है न, वो कागज को हाथ में लिए और में पर सर रखकर और उदास बैठी रहती हैं एकदम उदास तो अखतर आते हैं देखते हैं कि रुकया भावी कभी इतना उदास नहीं बैठती है आज इतना उदास क्यों बैठी हुई है तब अखतर पूछते हैं रुकया भावी कुछ नहीं बोलती है उनके हाथ में जो कागज रहता है अखतर लेकर देखते है तो उस पर उस कागस पर यही लिखा रहता है कि रुकया भावी के जो हस्बेंट है नन्य भाई उनका जो जेल की सजा है वो दो साल और भी बढ़ा दी गई है यानि कि और दो साल जेल में रहेंगे और यही खबर सुनकर रुकया भावी उदास बैठी थी अख्तर को बहुत ज़्यादा मतलब और भी जो है ना इनको एक तरसे गुस्ता भी आ रहा था कि नन्य भाई का जेल क्यों बढ़ा दिया गया और एक रुकया भावी पर मुह भी लग रहा था रुकया भावी का होसला बढ़ाने के लिए अख्तर जो है ना रुकया भावी से बोले कि आप फिक्र मत किजिए भावी जान यह तो आपका इमतहान है आप नीडर होकर लड़िए यह बात सुनकर रुकया भावी को समझो की एक तरसे मोटिवेशन मिल गया अख्तर जब यह बात बोले ना कि फिक्र मत किजिए भावी जान इस तरह के और भी ज्यादा समस्या है और इस तरह की और भी ज्यादा परिशानिया आपके जिंदगी में आएंगी यह बात सुनकर रुकया भावी को एक तरसे होसला मिल गया और रुकया भावी तुरंत उठ खड़ी हुई और बोली अख्तर से कि तुम सही बोल रहे हो अख्तर इस तरह की धेर सारी परिशानिया हमारे जिंदगी में आएंगी तुम सही बोल रहे हो हमें यूं कमजोर नहीं पढ़ना चाहिए अभी इस तरह की धेर सारी समस्याओं से हमें लढ़ना है और तुरंत रुकया भावी उठी और उठकर जाकर मुहाद दोकर तयार होकर ऐसे बाहर निकली ना जैसे लग रहा था कि अभी कुछ दिर पहले रुकईया भावी के साथ कुछ हुआ ही ना हो एकदम फ्रेस होकर एकदम टेंसन फ्री होकर फिर बाहर निकल कर सारा काम पहले जैसा करने लगी ऐसा लग रहा था कि कोई तुफान दो सेकेंड के लिए आया था और फिर चला गया रुकईया भावी फिर पहले जैसा काम करने लगी इस तरह अख्तर की बातों से उन्हें होसला मिल गया हिम्मत मिल गई तो इस तरह थी रुकईया भावी इतने खुबसूरत अंदाज में अख्तर अपने रुकईया भावी की कहानी इस चैप्टर में इस अफसाने में बताया है और वैसे ये कहाने लिखा गया है किसके दोरा, सुहयल अजिम अबादी के दोरा सुहयल अबादी लिखे हैं लेकिन ऐसा लग रहा है कि अख्तर अपनी भावी, रुकया भावी की कहानी बता रहे हैं तो इस तरह थी रुकया बाभी और यहीं पर हो जाता है आप लोग का चैप्टर कंप्लीट अई होप आप लोग को यह चैप्टर समझ में आया होगा और सो है लेजिम बादी के बारे में सारा डिटेल्स तो मैं आप लोग को बता ही दी तो यहां पर पूर्ण रूप से आप आप लोग चैनल पर नए आया हुए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा उससे होगा यह कि मेरी रोज जाने वाल वीडियो और लाइफ क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचेगा ठीक है तो आज की इस वीडियो को यहीं पर चलिए इंड कर हैं फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टापिक के साथ तब तक के लिए जाहिंद और खुदा हाफिज